आप सभी को जय मसीह की। मैं संतरा एक बार फिर आप सभी के बीच में आता हूँ अपने यूट्यूब चैनल में एक नए विषय के साथ, नए सब्जेक्ट के साथ, जो आप सभी को जानना और समझना जरूरी है मसीह जिंदगी में। तो एक खास विषय के साथ मैं आप सभी के बीच में आता हूँ। आशा है आप सभी अच्छे होंगे, आराधना प्रार्थना में होंगे। मैं भी अच्छा हूँ प्रभु के दया से, प्रभु में सही सलामत हूँ। आप सभी की दया से, आप सभी को प्रार्थना की वजह से, आज प्रभु की वजह से मैं आज सही और सलामत हूँ। मैं प्रभु का बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ। और आज मैं एक बहुत ही अच्छे टॉपिक में आ रहा हूँ, एक बहुत अच्छे विषय के साथ, मैं एक नए सब्जेक्ट के साथ आप लोगों के बीच में आ रहा हूँ। तो आप सभी अंत तक बने रहिए। आशा है आप सभी का जीवन बदलने में ये विषय आपका सहायता करेगा और प्रभु आपकी मदद करेगा। तो मैं इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, लाइक नहीं किया है, तो जरूर जल्दी से जल्दी कर दीजिए ताकि मेरे तमाम वीडियो और जितना वीडियो हो आप तक जल्दी जल्दी पहुंच जाए और आप प्रभु में आगे बढ़ने पाए। तो आइए मैं अपने सब्जेक्ट की तरफ लेकर चलता हूँ, और वो है कि आपके और मेरे दुख में कौन हमारा साथ देता है, यह है मेरा विषय। तो आइए मैं अपने विषय में आगे बढ़ता हूँ। और आप सभी समझ गए होंगे कि ये दुख क्या है, दुख और तकलीफ मुसीबतें में क्या है, आप सभी को मालूम है, ठीक है। तो आपके दुख, मेरे दुख, आपकी मुसीबत में, मेरी मुसीबत में, आपकी समस्या में, मेरे समस्या में कौन हमारा साथ देता है। आप सोचते होंगे कि मेरे भाई, मेरे मित्र, मेरे माँ, मेरे बाप, मेरे दोस्त, मेरे मित्र, मेरे जो भी हो, पति हो, पत्नी हो, दुख में मेरा साथ देगा, ऑफकोर्स साथ देगा, है कि नहीं? ऑफकोर्स मैं नहीं बोलता कि आपका साथ नहीं देगा, जरूर आपका साथ देगा, लेकिन जरूरी नहीं कि हर दोस्त, हर मित्र, हर पति, हर पत्नी या आपके माँ या आपके बाप आपका साथ दे। आपके हर एक दुख में, हर एक सिचुएशन में, हर एक परिस्थिति में लोग आपका साथ दे, ये आपको कभी सोचना मत, ये भरोसा मत रखना। समझ आ रहा कि नहीं आ रहा? आपके दुख बहुत बड़े हैं, आपके दुख, मैं, मैं ये नहीं बोलता कि किसी की जिंदगी में दुख नहीं, मेरे भी जिंदगी में बहुत दुख है, आपकी भी जिंदगी में बहुत दुख है, आपकी भी जिंदगी बहुत समस्या है, मेरी भी जिंदगी बहुत समस्या है, प्रॉब्लम्स खड़ी बड़ी मतलब पड़ी हैं, अगर गिनती कर दे तो फिर बहुत सारे हैं। हर एक इंसान की जिंदगी में जब वो होश संभालना चालू कर देता है, उसकी जिंदगी में दुख आना चालू हो जाता है। कितनो धन रहे फिर भी दुख रहेगा, कितनो, कितनो अमीर आदमी रहे लेकिन फिर भी उसकी जिंदगी में दुख और तकलीफ रहेंगी। रहेगा कि नहीं रहेगा? जरूर रहेगा, लेकिन उसके दुख और तकलीफ में कौन उसका साथ देता है? भरोसा रखते हैं लोगों पर। आप अपने मुसीबत के समय भरोसा रखते हैं अपने लोगों पर, और आप सोचते हैं कि मेरा दुख दुख दूर कर देगा, ये मेरा समस्या दूर कर देगा, पैसे का समस्या हो, मेरा माँ बाप मेरे दोस्त है दूर कर देगा, मेरी ये समस्या वो समस्या हो दूर कर देगा। लेकिन याद रखना, लोग आपके दुख और तकलीफ को दूर नहीं कर सकते। आपकी जिंदगी में ऐसे ऐसे दुख और तकलीफें हैं ना जो लोगों से कभी नहीं होगा। छोटे मोटे चीज हो सकता है, फाइनेंशियल प्रॉब्लम हो, लोग दूर कर सकता है, लेकिन जिंदगी भर के लिए दूर नहीं कर सकते ना लोग, ये है। लेकिन एक बात बता रहा हूं, एक इंसान ऐसा है जो आपके दुख और तकलीफ में आपका साथ तो देगा, प्लस आपको हिम्मत भी देगा, आपको सामर्थ देगा, आपको सहायता देगा और आपके दुख और तकलीफ को दूर भी करेगा, और वो है मेरा यीशु।
वो है मेरा यीशु, जो हमारे दुख और तकलीफ में हमारे समस्याओं को साथ देता है, सामर्थ देता है और दूर भी करता है। वो है केवल मेरा यीशु, यीशु, यीशु मसीह, प्रभु यीशु मसीह। वचन में आगे बढ़ते हैं, वो है मत्ती चौदह का बाईस से तैंतीस, मत्ती चौदह बाईस से तैंतीस, मत्ती चौदह बाईस से तैंतीस। आप पढ़िएगा, बाइबल खोल लीजिए, आप खुद पढ़ लीजिए, ठीक है ना। तो आपको इस यहाँ के बारे में मालूम है, यहाँ यीशु मसीह ने अपने चेलों को क्या किया, नाव में भेज दिया और खुद क्या हो गया, एक जगह में रुक गया, है कि नहीं। उस जगह में खुद यीशु मसीह रुक गया, लेकिन अपने चेलों को क्या कर दिया, नाव में भेज दिया। सांझ हुई, यीशु मसीह वहीं रुक गए, रात हो गया, आपको मालूम है। लेकिन चेले लोग क्या हो गए, आगे बढ़ गए। चेले लोग क्या हो गए, आगे बढ़ गए। और आगे बढ़ने के बाद बहुत उन लोग बीच में चले गए झील के। चेले लोग क्या हो गए, झील में पहुंच गए, आगे झील में आगे पहुंच गए। समझ आ रहा कि नहीं आ रहा? अचानक झील में क्या होगा, अचानक से झील में क्या हो गया, तूफाने, लहरें, है कि नहीं, आने लगा। और उनका जो नाव था, उनका जो नाव था वो क्या होने लगा, डगमगाने लगा। उनका नाव क्या होने लगा, डगमगाने लगा, ठीक है ना। तो उसी समय हुआ क्या, आइए आइए पढ़ते हैं, मत्ती चौदह अध्याय उसका चौबीस वचन। उस समय नाव झील के बीच लहरों से डगमगा रही थी, क्योंकि हवा सामने की थी। इन लोग कहाँ थे, झील के बीच में थे। और जो उनका नाव था वो क्या होने लगा, डगमगाने लगा। इनका नाव क्या होने लगा, डगमगाने लगा। और जो उनका हवा, जो तूफान चल रहा था, वो नाव के जस्ट सामने में था, है कि नहीं। ऐसा नाव जा रहा है और सामने से ही हवा आ रहा है, तो नाव क्या होने लगा, अनबैलेंस हो गया। नाव क्या हो गया, अनबैलेंस हो गया, डूबने डूबने के कगार पर या इधर उधर हिलने डुलने लग गया। लोग अपने आप को, यीशु मसीह के चेले लोग अपने आप को संभाल नहीं सके, ऐसा परिस्थिति आ गया। नाव जो है डगमगाने लगा, चेले अपने आप को संभाल नहीं सके। और लेकिन याद रखना, यीशु मसीह नाव में नहीं है। यीशु मसीह वहीं पहाड़ पर रुके हैं, ठीक है, वहां प्रार्थना कर रहे हैं। लेकिन याद रखना, चेले लोगों के साथ अभी यीशु मसीह नहीं है। चेले लोगों के साथ अब यीशु मसीह नहीं है। इन लोग डर गए, इन लोग घबरा गए कि क्या करें, कैसे करें, हम कहाँ करें, क्या करें प्रभु। ये लोग डर गए, घबरा गए, इन लोग को समझ नहीं आया हम कैसे करें। तब क्या हुआ, रात को आधे पहर में, आधे पहर में यीशु मसीह पानी पर चल कर आया। पढ़ाता हूं वचन। यीशु रात के चौथे पहर झील पर चलते हुए उनके पास आया। रात के चौथे पहर यीशु मसीह झील पर चलते हुए उनके पास आया। समझ आ रहा कि नहीं आ रहा? यीशु मसीह उनके साथ चलते हुए, इन लोग अब हुआ क्या, आगे देखो। चेले उसको झील पर चलते हुए देखकर घबरा गए। अब आप कभी सोचें, क्या कोई इंसान पानी पर चल सकता है? भाई मेरा यीशु पानी पर चल सकता है।
मुझे, मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि कई अन्य जाति भाई लोग जो मुझे यीशु मसीह को नहीं जानते, उन लोग भी देख रहे हैं। याद रखना, मेरे यीशु मसीह में इतना सामर्थ है, अरे वो तो मुर्दे को जिला सकता, मेरा यीशु मुर्दे को जिला सकता, पानी पर चलना उनको कोई, इसके लिए कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। तो हमारा यीशु मसीह क्या हुआ, उस टाइम पानी पर चल रहा था, यीशु मसीह पानी पर चल रहा था और रात के, अब बहुत अंधेरा है, तूफान चल रहा है, तो इन लोग क्या हो गए, देखकर डरा, डरा गए, भैया कौन आ रहा है। इन लोग देखकर बहुत डर गए, घबरा गए, कौन रात को पानी पर चलकर कौन आ रहा है, है कि नहीं। तो ऐसा आप भी कभी कभी मान लो अंधेरे में रास्ते में आते रहते हैं, जाते रहते हैं, अचानक से किसी इंसान को देखते डर जाते हैं। वैसे ही यीशु, यीशु को देखकर चेले डर गए, लेकिन भाई यीशु मसीह का फेस इनको साफ साफ दिखाई नहीं दिया होगा, अंधेरा था, धुंधला था, लेकिन चमकीले तरफ से यीशु मसीह पानी पर चलते हुए आ रहा है। इन लोग क्या हो गए, डर गए। हुआ क्या, सडनली इन लोग घब-, घबरा गए, बहुत डर गए, और क्या बोलकर चिल्लाने लगे, क्या देखो, और कहने लगे यह भूत है, और डर के मारे चिल्लाने लगे। कौन? यीशु मसीह के चेले डर के मारे चिल्लाने लगे, डर के मारे बहुत चिल्लाए और क्या बोले, भूत भूत भूत, है कि नहीं, ऐसा बोले। यीशु मसीह को इन लोग क्या कर दिए, भूत कर दिए। ऐसा तो चेले लोग हैं हमारे। तो हुआ क्या, भूत है, लेकिन भूत नाम से लोग जो डरे हैं ना, याद रखना ये वही चेले हैं जो बाद में दुष्ट आत्माओं को निकाला है। याद रखना ये वही चेले हैं जो बाद में दुष्ट आत्माओं को निकाला है, अच्छे से अच्छे भूत को निकालने वाले ये वही चेले बने हैं। अभी जो डर रहे हैं ना, इन लोग वही चेले हैं जो बाद में अच्छे से अच्छे दुष्ट आत्माओं को निकाले हैं। दुष्ट आत्मा इनके नाम से थर, इनके काम से थरथराते थे, ये जहां जाते थे यीशु के नाम से निकालते थे, दुष्ट आत्मा को भागना पड़ता था वही भूत को। ये वही चेले हैं। समझ आ रहा कि नहीं आ रहा? तो हुआ क्या, अब यीशु मसीह बोला इनको कि तुम ढाढ़स बांधो, हिम्मत रखो। वचन पढ़ा रहा हूं, 27 वचन। तब यीशु ने तुरंत उनसे बातें की और कहा, ढाढ़स बांधो, डरो मत, मैं हूं। यीशु मसीह ने बोला, भैया हिम्मत रखो, मैं यीशु हूं, मैं हूं, डरो मत। आप जब भी दुख और तकलीफ फंसते हैं, आप जब भी दुख और तकलीफ और समस्याएं फंसते हैं, याद रखना एक है जो आपको हिम्मत देगा, एक है जो आपको बोलेगा मैं हूं भाई, क्यों डर रहा है, और एक हूं, डर मत। एक तो प्रभु हमें ताकत देगा, हिम्मत देगा, हौसला देगा। प्रभु बोलेगा मैं हूं ना, काहे चिंता कर रहे हैं। और तीसरी बात प्रभु हमको बोलता है डर मत, मैं तेरे साथ। ऐसा हमारा प्रभु है। समझ आ रहा है कि नहीं आ रहा? ये शब्द हम सब कब सुन पाएंगे जब मालूम है? ये शब्द हम कब सुनेंगे अपने कानों में कि प्रभु, मैं, प्रभु बोलेगा कि मैं तेरे साथ हूं। ये शब्द हम कब सुनेंगे? जब हम अपने दुख के समय घुटने में आकर प्रभु से मिलेंगे, जब अपने दुख के समय अपने प्रभु को याद करेंगे, अपने दुख और मुसीबत के समय जब हम प्रभु पर अपना, अपना भरोसा रख लेंगे, तब प्रभु बोलता है पीछे से कि डर मत, मैं तेरे साथ हूं।
डर मत, चिंता मत कर, मैं तेरे साथ हूं, ये मेरा प्रभु बोलता है। समझ आ रहा कि नहीं आ रहा? तो हुआ क्या उस समय, आगे और बता रहा हूं। तब पतरस जो था, उनतीस वचन, जब पतरस पतरस जो था वो बोलता है कि अगर प्रभु तू ही है तो मुझे पानी पर चलने की आज्ञा दे, चलकर आने की आज्ञा दे। भैया यीशु मसीह वो क्यों नहीं बोलेगा चला जा? यीशु मसीह बोल दे चला जा, है कि नहीं? यीशु मसीह बोला चल ठीक है चला, तुझे जाना है ना, चला, मुझे परख है, चला। ये पानी पर चला, ये पानी पर नाव से उतरा, नाव से ये उतरा और यीशु मसीह के पास जाने लगा। नाव एक तरफ हो गया, यीशु मसीह एक तरफ हो गया और पतरस एक, एक जगह हो गया। हुआ क्या अचानक से ये, और देखो वचन पढ़ा रहा हूं, तीस वचन, पर हवा को देखकर डर गया और डूबने लगा तो चिल्लाकर कहा। अब हुआ क्या, पतरस जो है, पतरस जो है देखा हवा को, तूफान को, मुसीबत को देखकर डर गया, घबरा गया और पानी में डूबने लगा। आज हम और आप अपने आसपास की मुसीबत को, तकलीफ को, सताव को देखकर डर जाते हैं, घबरा जाते हैं और प्रभु में अपना विश्वास को डगमगाने लगते हैं। प्रभु पर हम स्थिर नहीं रहते हैं, हम इधर उधर डगमगाने लगते हैं, कभी ये बाबा, कभी वो बाबा, कभी ये, कभी ये। अपने आप प्रभु पर तो भरोसा ही नहीं रखते, कभी कभी हम डगमगा जाते हैं। हमारा विश्वास दुख और तकलीफ जब इतना बढ़ने लगता है, अरे भैया काहे चिंता कर रहे हो, प्रभु तो है ना हमारे साथ। तब आगे वचन, और हुआ क्या, अचानक से फिर पतरस बोलता है कि हे प्रभु मुझे बचा, हे प्रभु मुझे बचा। जब आप अपने दुखों में, जब आप अपने तकलीफों में, जब आपको बहुत बड़ा समस्या आता है, ऐसा लगता है कि अब क्या करूं, कभी-कभी तो नौबत इतना आ जाता है कि सुसाइड कर लूं। उस समय आप प्रभु को याद करिए, उस समय घुटने में रहिए, ना कि इधर भटके, ना कि इधर भटके, नहीं, रोकर घुटने के पास, घुटने में यीशु के पास आइए और मुझे बोलिए प्रभु मुझे बचा, प्रभु मुझे इस तकलीफ से निकाल, प्रभु मुझे सहायता कर, प्रभु मेरी मदद कर। प्रभु जरूर आपको मदद करेगा, प्रभु जरूर आपको आपकी मुसीबत से निकालेगा, प्रभु जरूर आपको आपकी सहायता करेगा, हाथ पकड़कर आपको चलाएगा। जब पतरस ने ये चीज चिल्लाया प्रभु मुझे बचा, तब पतरस यीशु मसीह ने तुरंत हाथ पकड़कर उसे बचा लिया। वो जब डूबने वाला था दुख में, वो जब डूबने वाला था मुसीबत में, जब वो मरने वाला था, जब वो जब जो डूबने वाला था समुद्र में, झील में, तब यीशु मसीह ने तुरंत उसका हाथ पकड़कर निकाल लिया। आप जब अपने दुख और तकलीफ में डूबेंगे, ऐसा परिस्थिति आ जाएगा, प्रभु आपको जरूर बचाएगा। हाथ पकड़कर प्रभु आपको थामेगा, हाथ पकड़कर प्रभु आपको संभालेगा। यह है हमारा प्रभु। हमारे दुख में लोग, family friends, माँ बाप निकाल नहीं सकेंगे हमारी मुसीबत से, इतना उनके अंदर ताकत नहीं है। लेकिन मेरे यीशु के अंदर इतना ताकत है, हमारे हाथ पकड़कर हमें उस दुख और तकलीफ से निकाल सकता है।
साथ दे सकते हैं लोग जरूर, लेकिन उस दुख से हमारा हाथ पकड़कर चलाएंगे नहीं, निकालेंगे नहीं। लेकिन मेरा यीशु अगर हम बोलेंगे तो हमारा हाथ पकड़कर प्रभु हमको निकालता है हमारे दुख और तकलीफ से। समझ आ रहा है कि नहीं आ रहा? वचन बता रहा हूं, आप देख लीजिए, भजन संहिता तेईस अध्याय उसका चौथा वचन। भजन संहिता तेईस अध्याय उसका चौथा वचन, चाहे मैं घोर अंधकार से भरी हुई तराई में होकर चलूं तो भी हानि से ना डरूंगा, क्योंकि तू मेरे साथ रहता है। मैं कितनों घोर अंधकार से, मतलब कितनों बड़े समस्या से होकर चलूं, कितनों बड़े प्रॉब्लम में होकर चलूं, मैं कितनों समस्या बड़े से बड़े दुख में क्यों ना रहूं, मैं कितनों बड़ा से बड़ा सताव क्यों ना मेरे ऊपर आए, बड़े से बड़ा अकाल क्यों ना मेरे ऊपर आए, लेकिन मैं ना डरूंगा, मैं नहीं घबराऊंगा प्रभु, क्योंकि और मुझे कुछ हानि भी नहीं होगा प्रभु, क्योंकि तू मेरे साथ है। क्या पतरस को कुछ हानि हुआ? नहीं हुआ। यीशु उसके साथ था, यीशु उसके साथ था, उसको कुछ हानि नहीं हो। आड़े हाथ उसको उठा लिया। आज आपको और मुझे प्रभु अपना आड़े हाथ उठा लेगा जब हम प्रभु पर भरोसा रखेंगे। यीशु हमारे साथ है तो हमें प्रभु संभाल लेगा, प्रभु हमें बचा लेगा। ठीक है ना? एक वचन और बता रहा हूं, वही बत्तीस वचन, वही मत्ती चौदह का वही बत्तीस, मत्ती चौदह का बत्तीस। जब वे नाव पर चढ़ गए तो हवा थम गई। जब यीशु मसीह बस नाव पर आया ना, चलते चलते पतरस भी नाव पर चढ़ गया, पानी पर चलते चलते यीशु मसीह भी नाव पर चढ़ गया और सडनली हवा थम गई। तुरंत ही तुरंत हवा थम गया। समझ आ रहा कि नहीं आ रहा? तुरंत हवा तुरंत थम गया। ऐसी एक जगह और हुआ था घटना, जब यीशु मसीह नाव, यीशु मसीह नाव पर सो रहे थे और अचानक से तूफान आया था, अचानक से बहुत बड़े समस्या था। यीशु मसीह ने क्या किया? वो चढ़ा नाव पर खड़ा हुआ और हवा और आंधी को डांटा और हवा और आंधी थम गया। समझ आ रहा कि नहीं आ रहा? यीशु मसीह जब साथ है ना, कुछ हमारा कुछ नहीं कर सकता, कोई हमारा कुछ नहीं कर सकता जब यीशु हमारे साथ है। हालेलुया। एक वचन और बता रहा हूं, इब्रानियों तेरह अध्याय, इब्रानियों तेरह अध्याय उसका पांच और छह। मैं तुझे कभी ना छोड़ूंगा और ना कभी तुझे त्यागूंगा, इसलिए हम निडर होकर चलते हैं। प्रभु मेरा सहायक है, मैं ना डरूंगा। प्रभु बोलता है मैं तेरे साथ हूं भाई, मैं तुझे सहायता कर रहा हूं, डर मत, मैं तो मैं ना कभी तुझे छोड़ूंगा ना कभी तुझे त्यागूंगा, मैं हमेशा तेरे साथ हूं। कौन बोलेगा ऐसा?
मैं हमेशा तेरे साथ हूं, मत डर, मत डर, मैं तुझे तेरे दुख से मैं तुझे निकाल सकता हूं, मत डर, मैं तेरे साथ हूं, ना कभी तुझे छोड़ूंगा ना कभी तुझे त्यागूंगा। ये इंसान एक वक्त तक आपको छोड़ देगा, आपके माँ बाप, लड़की है माँ बाप को छोड़ देंगे कुछ साल के बाद शादी करके, बच्चे हैं उसको भी छोड़ देंगे शादी करके, पति पत्नी कुछ प्रॉब्लम हुआ, बड़े बड़े से बड़े से बड़ा प्रॉब्लम हुआ, छोड़ देते हैं। कुछ दुख और तकलीफ में आपके दोस्त मित्रगण छोड़ देंगे, आपके रिलेटिव्स, आपके फैमिली छोड़ देंगे, लेकिन यीशु कभी ना कभी छोड़ेगा ना कभी त्यागेगा। आपके जन्माने वाली माता आपको छोड़ सकती है, लेकिन मेरा यीशु कभी ना आपको छोड़े ना कभी त्यागेगा, वो हमेशा आपके साथ रहेगा। एक और वचन है वही जस्ट नीचे, प्रभु मेरा सहायक है, मैं ना डरूंगा। जब प्रभु मेरा सहायता करते हैं हम क्यों डरे भाई? तो समझ आ रहा कि नहीं आ रहा? तो आपके दुख में कौन आपका साथ है? आप सोचते हैं लोग ना आपका साथ दे सकते, लेकिन आपके दुख को दूर नहीं कर सकता। आपके दुख को दूर कर सकता है तो केवल यीशु। आपकी मुसीबत को दूर कर सकता है तो केवल यीशु। आपके दुख और मुसीबत में आपकी सहायता करके आपके तमाम समस्याओं को दूर कर सकता है केवल यीशु, और कोई नहीं। लोग आपके सहायता दे सकते हैं, छोटे मोटे फाइनेंशियल प्रॉब्लम, कुछ और प्रॉब्लम दूर कर सकता है, लेकिन उसको जिंदगी भर के लिए दूर कर सकता है तो केवल मेरा यीशु। हालेलुया। तो आप अपना भरोसा, आप अपना विश्वास प्रभु पर रखिए, कभी डगमगाइए मत दुख और तकलीफ में, आपके प्रभु साथ है। आप घुटने टेक कर प्रभु से बोले, प्रभु मुझे बचा, आपको हाथ थाम कर प्रभु बचाएगा। आज आपके दुख में प्रभु आपके साथ है, अंत तक रहेगा। इस अंतिम दिनों में आपको प्रभु ही बचा सकता है, कोई और, कोई और नहीं। आपको उद्धार केवल यीशु के नाम से हो सकता है, किसी और के द्वारा नहीं। आपको प्रभु संभाल सकता है, आपके दुख में प्रभु आपको बचा सकता है, केवल मेरा यीशु बचा सकता है, कोई और नहीं बचा सकता। ठीक है, प्रभु आप सबको सहायता करे और ज्यादा से ज्यादा आराधना प्रार्थना करिए, प्रभु में आगे बढ़िए। इस अंतिम दिनों में अपने आप को प्रभु में, प्रभु में अपने आप को ज्यादा से ज्यादा बढ़ाइए। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्दी से जल्दी कर दीजिए। प्रभु आप सबको सहायता करे और ये वचन जो अपने आप सुने हैं, ज़्यादा से ज़्यादा इसको फैलाइए लोगों तक, ताकि लोग और प्रभु में आगे बढ़े। ठीक है, प्रभु आप सबको आशीष दे। GOD bless you.